नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संचित और स्वागत करता हूं इस वीडियो सीरीज़ में जहां हम बात करें Computer Networks पर। और अब इस वीडियो में आपसे बात करूंगा data link layer की रिस्पॉन्सिबिलिटी की। लास्ट वीडियो में किसका समझा? फिजिकल लेयर का। अगेन इस वीडियो का स्कोप क्या होने वाला है, कैसे करना है, उसमें तो बहुत क्लासेस बहुत चैप्टर लगेंगे, बट हाँ क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, कौन कौन से इंपॉर्टेंट काम data link layer का करता है, इसके बारे में अभी तक बात नहीं की, इस वीडियो में करता हूँ। तो देखिए, सबसे पहला सबसे इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है फ्रेमिंग करना। अभी टेक्निकलिटी छोड़ देते हैं, फ्रेमिंग का मतलब क्या है? देखिए, data link layer जो हमारा होता है, है ना, उसको डेटा ऊपर से मिल रहा है यानी कि नेटवर्क लेयर से मिल रहा है, उसको डेटा नीचे सप्लाई करना है यानी कि फिजिकल लेयर में सप्लाई करना है। अब नेटवर्क लेयर को नहीं पता नीचे किस लेवल का डिस्कशन चल रहा है, वो अपने हिसाब से हो सकता है भारी भरकम बड़े बड़े पैकेट्स, अभी मैं इसको फ्रेम नहीं बोल रहा, पैकेट ही बोल रहा हूँ, तो वो एक भारी भरकम पैकेट बना बना के दे सकता है। बट ये data link layer की रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि जो लोकल नेटवर्क है, है ना, जो आपका नेटवर्क है, उसमें इतने बड़े पैकेट हम हैंडल कर भी लेंगे कि नहीं कर लेंगे। तो फ्रेमिंग क्या मतलब होता है? Data link layer divide the stream of bits receive from the network layer in a manageable data units called frame. अगर लग रहा है कि मैनेज नहीं हो सकता तो इनको छोटे छोटे डब्बों में डिवाइड करना, वो प्रोसेस क्या कहलाएगा? फ्रेमिंग कहलाएगा। यहाँ पे हर लेयर का अपना अलग आइडिया है, आइडिया पैकेट ही है। Data link layer उसको फ्रेम बोलता है, नेटवर्क लेयर उसको डेटाग्राम बोलता है, ट्रांसपोर्ट लेयर उसको सेगमेंट बोलता है। बट फ्रेमिंग मतलब अपनी अंडरस्टैंडिंग, अपनी कैपेसिटी के हिसाब से। मान लीजिए एक गाड़ी आ रही थी पीछे से जिसमें दस लोग थे, अब एक लोकल गांव बीच में पड़ा जहां कच्ची सड़क है, वहां गाड़ी नहीं जा सकती, तो उन लोगों को गाड़ी से निकाल के बाइक पे बिठा के अगर वो बॉर्डर पार कराना हो, that is called framing. तो बड़े पैकेट को मैनेजेबल पैकेट्स में डिवाइड करना ही फ्रेमिंग कहलाता है। अब ये काम कैसे करेंगे, फ्रेम का साइज सेम होगा, डिफरेंट होगा, कैसे पता लगाएंगे फ्रेम कहाँ स्टार्ट हुआ, कहाँ ख़त्म हुआ, सब टेक्निकलिटी आगे डिस्कस करेंगे। बट data link layer जैसी नाम आए आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए फ्रेमिंग क्या होता है। फ्रेमिंग भाई मैनेजेबल यूनिट्स में डिवाइड करना फ्रेमिंग कहलाता है। Data link layer अपने हिसाब से करेगा। अगली रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाती है फिजिकल एड्रेसिंग, जिसको आमतौर पे हम मैक एड्रेस बोलते हैं। इस पे भी बाद में डिटेल में बात करूंगा। It's a six byte address, but मान लीजिए ये ऐसा है, जब हम इंटरनेट पे दो you know दो कंप्यूटर कम्युनिकेट करते हैं, दोनों दुनिया के किसी भी जगह पे हो सकते हैं, उनको चाहिए आईपी एड्रेस, लाइक पासपोर्ट, है ना। लेकिन आपका जो लोकल नेटवर्क है इंडिया के अंदर, अगर आपको आइडेंटिटी करानी है तो पासपोर्ट की नहीं, शायद आधार कार्ड सफिशिएंट होगा, और आधार कार्ड भी चाहिए। आप कहीं जाके नहीं बोल सकते नहीं मेरे पास सर सिर्फ पासपोर्ट ही है, लोकल आइडेंटिटी भी चाहिए। तो जो मैक एड्रेस है, जिसको हम बोलते हैं फिजिकल एड्रेस, ये एक तरीके से लोकल आइडेंटिटी के काम आता है। छः बाइट का एड्रेस, अब इसकी क्या टेक्निकलिटी है वो बाद में समझेंगे, लेकिन फिजिकल एड्रेस के साथ डील करना, फिजिकल एड्रेस अलोकेट करना और उसके हिसाब से कम्युनिकेशन करना भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है किसका? Data link layer का। तो फ्रेमिंग के बाद अगली बात आ जाती है फिजिकल एड्रेसिंग करना, जो लोकल नेटवर्क में हमारे काम आती है।
आगे बढ़ते हैं, अगला एक्सेस कंट्रोल। अब एक्सेस कंट्रोल क्या समस्या है, देखिए मोस्ट ऑफ द टाइम जो मीडियम हम यूज़ करते हैं वो शेयर्ड होते हैं या प्राइवेट होते हैं, डेडिकेटेड होते हैं, शेयर्ड होते हैं। मान लीजिए बस टॉपोलॉजी है, तो अब किस तरह से उस बस को इस्तेमाल किया जाएगा, इसको बोलते हैं एक्सेस कंट्रोल। एक्सेस कंट्रोल मतलब जो हमारा मीडियम है उस पर कौन एक्सेस करेगा, कौन उसका कंट्रोल लेगा। अब इसकी अलग-अलग फिलॉसफीज हो सकती हैं, तो हम यहाँ पर रैंडम
दोस्तों अगर आप मुझसे सारा syllabus daily three hours live पढ़ना चाहते हैं तो गेट कैटेगरी के अंदर सब्सक्राइब करिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, Referral code use करिए KGYT ten percent discount के लिए। बाकी सारी इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा।
रैंडम एक्सेस प्रोटोकॉल पढ़ेंगे, आपके गेट, नेट या you know university exam के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सी एस एम में, सी डी एम में अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। कंट्रोल्ड एक्सेस हो सकता है जहां पर आप रिजर्वेशन, पोलिंग, टोकन पासिंग या सी डी एम में, टी डी एम में, ये सब आपने सुना होगा, है ना। Frequency division multiple access, time division multiple access. Basical idea क्या है, हम ये बता रहे हैं अलग-अलग मेथड्स के थ्रू, प्रोटोकॉल्स के थ्रू कि कैसे किसी शेयर्ड मीडिया को एक्सेस किया जाएगा। उदाहरण के लिए मान लीजिए जब आप रोड पे चलते हैं, दोनों तरफ से ट्रैफिक आ रहा है, तो वहाँ पे एक सिग्नल लगा देते हैं, लाल बत्ती लगाते हैं, हरी बत्ती लगाते हैं, एक बार में एक चलेगा दूसरा रुकेगा। तो क्या ये एक प्रोटोकॉल है, क्या ये एक मेथड है जिससे एक शेयर्ड मीडियम को मैनेज किया जा रहा है? जी हाँ, ठीक उसी तरह से यहाँ पर भी हमें मेथड चाहिए कि अगर हमारे पास एक शेयर्ड मीडियम है और अगर वहाँ पे बहुत सारे स्टेशंस हैं तो किस टाइम पे कौन कम्युनिकेट करेगा, कुछ नियम तो बनाना पड़ेगा ना। रेलवे शेयर्ड मीडियम है, क्या हर कोई एक ही दिन एक्सेस कर लेगा क्या? नहीं, रिजर्वेशन की एक प्रणाली बनाई गई है ताकि प्रॉब्लम ना हो। जहाँ भी शेयर्ड रिसोर्स होगा उसको इस्तेमाल करने के लिए एक नियम बनाना पड़ेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम में सीमाफोर लगाते हैं, you know deadlock में पूरा पूरा ट्रांजैक्शन कॉन्करेंसी कंट्रोल पढ़ते हो, तो इसी तरह यहाँ पर भी data link layer की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी कि वो एक्सेस कंट्रोल वाली प्रॉब्लम को हैंडल करेगा। अगला आ जाता है फ्लो कंट्रोल, जहाँ पर बड़े मशहूर हैं स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल्स, है ना, स्टॉप एंड वेट या फिर गो बैक एंड या फिर सेलेक्टिव रिपीट, अलग अलग आइडियाज़ पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे, मज़ा आ जाएगा। पॉइंट क्या है, देखिए मैंने अभी बोला data rate physical layer control करता है, बट वो सिर्फ अपने लेवल पे कर रहा है। अब मैं जब देखता हूँ मैं जिसको डेटा भेज रहा हूँ वो उस डेटा को कंज्यूम कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, नेटवर्क तो कर पा रहा है, इजंट it, network कर पा रहा है, लेकिन मैं इतनी स्पीड से डेटा भेज रहा हूँ कि भाई वो उसको तो डेटा को डिस्कार्ड करना पड़ रहा है, कोई फ़ायदा नहीं है, दोबारा भेजना पड़ेगा। तो फ्लो कंट्रोल मैकेनिज्म लगाना भी यहाँ रिस्पॉन्सिबिलिटी हो जाता है data link layer का। अलग अलग मेथड है हम समझेंगे, बट इस मेथड के थ्रू बेसिकली हम फ्लो कंट्रोल कर रहे होते हैं और देख रहे होते हैं कि जो रिसीवर है उसके और हमारे बीच में मैक्सिमम किस तरह से जो बैंडविड्थ है वो यूटिलाइज हो पाई, हो पा रही हो। इसके लिए जैसे मैंने बताया पूरे स्लाइडिंग विंडो प्रोटोकॉल्स की हायरार्की है, ये करना भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा किसका, data link layer का। अगेन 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 टेक्निकल मत हो जाना अभी, ये मत सोचना सर ये कैसे हो रहा है, ये कैसा बोल रहे हैं। करेंगे बेटा सब करेंगे, लेकिन टाइम आने पे। अभी आइडिया क्या है कि क्या कर रहे हैं ये समझ ले, कैसे करना है, ये पूरा सब्जेक्ट लगेगा। अगला एरर कंट्रोल। भाई जो मीडियम है, जिस मीडियम के थ्रू हम कम्युनिकेट कर रहे हैं, क्या उस पर ब्रह्मा का आशीर्वाद है या उसमें कुछ गड़बड़ हो सकता है? बिल्कुल, किसी भी ट्रांसमिशन मीडियम में कभी भी किसी ना किसी तरह का एरर आ सकता है। अब अगर कोई एरर या कोई करप्शन आता है तो उस एरर को कैसे डील करेंगे? तो एरर डिटेक्शन करेक्शन दोनों मेथड होने चाहिए। क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, गेट में भी आता है, यूनिवर्सिटी एग्जाम में भी आता है। तो पैरिटी मेथड है, चेकसम है, सीआरसी है, हमिंग कोड्स हैं, क्या क्या आइडिया है, क्या क्या फिलोसफी है, बट ये सब इंप्लीमेंट करना भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगा data link layer का। बड़ा हैवी लोड इसको दे दिया। और मज़े की बात है कि इन सबसे क्वेश्चन आता है यार। ये जो मैंने आपको बताया ना, कोई टाइम पास के लिए नहीं बताया। एक्सेस कंट्रोल से क्वेश्चन आएगा, फिजिकल एड्रेस से, ईथरनेट पूरा यहाँ पढ़ते हैं, फ्रेमिंग से क्वेश्चन आता है, इवन एक्सेस कंट्रोल से आता है, फ्लो कंट्रोल, ये सारे टॉपिक बड़े इंपॉर्टेंट है। तो आप मान लीजिए कायदे से हमारी पढ़ाई फिजिकल लेयर से नहीं, हमारी पढ़ाई data link layer से स्टार्ट होती है। फिजिकल लेयर मोस्टली, जैसे हम बोल रहे थे, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों का लेना देना है, थोड़ा हार्डवेयर से ज़्यादा रिलेट करता है। हमारी जो रियल पढ़ाई स्टार्ट होती है वो data link layer से ही होती है। वीडियो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, आपके जो विचार है वो कमेंट में लिखिए। वो कमेंट ही एक माध्यम है जिससे आप और मैं आपस में कम्युनिकेट कर पा रहे हो, तो मोटिवेशन मिलता है यार, पढ़ के अच्छा लगता है, या समझ आ रहा होता है कि आपके और मेरे बीच में कोई गैप तो नहीं है, आप क्या चाह रहे हैं, मैं उसी हिसाब से काम कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। Yes, thank you so much.
University exams, GATE, NET या अदर एग्जामिनेशंस में अगर सच में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं तो Knowledge Gate के डिफरेंट कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से हमारी ऐप डाउनलोड करिए।